बॉलिवुड में प्यार और ब्रेकप की खबरे अक्सर सुनने को मिलती हैं। कई बार फांस को अपने फेवरेट सितारों की लव स्टोरी के बारे में जानकर हैरानी होती है। तो कई बार उनका रिष्णा तूटने से उन्हें गहरा सदमा पहुशता है। बता दे कि साल 2022 आलिया भर्ट समीट कई बॉलिवुड सितारों के लिए काफी शानदार रहा। लेकिन कई बॉलिवुड सितारे ऐसे हैं जिनके लिए 2022 काफी मन्हूं साबित हुआ। को सितारों के घर बसे तो कई के रिष्णे तूटे। इसलिए आज की हमारे इस वीडियो म काली विली फिल्म में नजर साथ आए इशान खटर और अनन्या पांडे की दो साल पहले लिंक अप की खबरे सामने आई थी कि दोनों एक दूसरे को रेट कर रही हैं लेकिन पता नहीं कुछ महिनों के अंदर ऐसा क्या हो गया कि दोनों ने अपने अपने रस्ते अलग कर लिय जिसके चलते अभी किसी भी इविंट में साथ नजर नहीं आते दोस्तों आपको बताने कि टाइगर श्रॉफ और दिशा पतानी के भी बेहत अच्छी अंडस्टान्डिंग थी उन्होंने साल 2015 में एक दूसरे को डेट करना शुरू किया था ऐसे में 6 साल के लंबे रिलेशन्शिप के बाद दोनों का अलग होना सभी को हैरान कर गया दरसल दिशा पतानी को टाइगर श्रॉफ से शादी करनी थी लेकिन टाइगर श्रॉफ शादी के लिए बिलकुल भी तैयार नहीं थे ऐसे में दोनोंने एक दूसरे से ब्रेक अप करके अपने रास्ते अलग कर लिए राकिश बापट और शामीता शेती के ब्रेक अप से पूरा बॉलिवर्ड हिल गया था जी हाँ जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बिग बॉस के घर में इन्होंने बहुत इश्क परमाया था लेकिन दो मैने पहले ही इनका ब्रेक अप हो गया दोस्तों सिद्धात मनोत्रा और क्यारा अधवानी के ब्रेक अप से तो पूरी दुनिया वाकिफ है दोस्तों एक समय था जब नाईसा देवगन और यश्वरधन आहुजा एक दूसरे को डेट कर रहे थे लेकिन फिर एक ऐसा समय आया जब मिस अंडरस्टांडिंग की वज़ा से दोनों अलाग हो गए तो दोस्तों आपको इन में से किस के ब्रेक अप के बारे में जानकर दुख हुआ आप हमें कमेंट बाक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी ऐसी और दिल्चस्प बातों को जानने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करेंडा ना भूलें